तो इन दोनों टेक्नलोजीस में क्या तो subscriptions है और कब कोन सी तरा करना है और तो इसके बारे मैं आझ मैं ए च्छोड वीडियो के थ्रूँ इसको समझने की कोशिश करेंगे 08 Pay 1 अटने मेरा देखा होगा चैनल में मैंने दोदेशे डाल रखें जिसके एंदर एक और की बारे में अच्छे उन्हों तो मैं आप ते करूंगा कि आप थुम दौन वीडियो पर अच्छे देखें उसके बाद जो मैं आज आपको यह डिफ्रेंस बताने जा रहा हूं आप उसको अच्छे से समझ पाएंगे और एक अच्छा डिसीजन ले पाएंगे कि आपको कौन सी टेक्नलोजी को यूज़ करना चाहिए ओके तो अभी मैंने जो आपसे डिस्केशन किया स्मार्ट क्लास रूम उसके अंदर दो तरह की टेक्नलोजी यूज़ होती है जो पहले काफी चला करती दी और अभी भी इवन चल रही है यह प्रोजेक्टर बेस स्मार्ट क्लास रूम और दूसरा है LED Base Interactive Flat Panel जो इस समय मैं यह यूज़ कर रहा हूँ पैनल जो बोर्ड यूज़ कर रहा हूँ वो बिसीकली आपका LED Base Interactive Flat Panel है तो मैं आपको थोड़ा सा Revise करा देता हूँ कि प्रोजेक्टर बेस जो स्मार्ट क्लास रूम है वो क्या होता है और क्या था वो ओके आप यहां पर देखें इसके अदर आपको क्लियर्टी के साथ सब्सक्राइज में आ रहा है यह प्रोजेक्टर बेस स्मार्ट क्लास रूम है यहां पर यह आपका प्रोजेक्टर लगा हुआ है यह जो आपका डिवाइस है इसको बोलते हैं इंट्रेक्टिव आइड बोर्ड यह वाला जो डिवाइस लगा हुआ है और यह आई आर बेस है अप्तिकल सेंसर बेस भी आता है यह साइड में आप देखेंगे यह चोप बोर्ड है यह यह और यह जो डिवाइस आप देख रहे है तो यह बेसिकलिए आपका क्या है कम्प्यूटर आप इसको GTD बोलते हैं जिसमें बेसिकलिए इन बिल्ड आपका कम्प्यूटर लगा हुआ है और इसके अंदर ही कीबोर्ड माउस और विजुलाइजर डोक्यूमेंट कामरा सब इसके अंदर होता है तो आप यहाँ पर देखो यह प्रोजेक्टर बेस स्मार्ट क्लास रूम है राइट प्रोजेक्टर पेस स्मार्ट क्लास रूम इसमें कितने सारे कंपोनेंट्स लग गए पहला डोक्यूमेंट कंपोनेंट्स इन में सब से मेन उनिट है कंप्यूटर तो आपका प्रोजेक्टर भी कंप्यूटर से कनेक्ट होता है interactive board भी आपका computer से connect होता है, speaker भी component connect होता है अब जो मैं आप से next बात कर रहा हूँ वो मैं बात कर रहा हूँ interactive whiteboard की जिस board को आप अभी आप देख रहे हैं जिसके तुम मैं इस चीज़ को explain कर रहा हूँ राइट वो ये है राइट तो आप यहाँ देखें, इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही component है electronic component और वो क्या है अपने आपने ये interactive red panel बस आपको क्या करना है इसको एक electricity supply से देनी है that's it क्योंकि इसके अंदर ही inbuilt speakers है यदि हम viewsonic की बात कर रहे हैं तो viewsonic के अंदर आपको 10 watt का left, 10 watt का right प्लस 15 watt का subwoofer मतलब 35 watt के speaker इसमें आपको inbuilt मिल रहे है इसके अंदर आपको android 8.0 operating system inbuilt मिल रहा है 3 GB का इसमें RAM आ रहा है और 32 GB का internal storage आ रहा है right and सबसे important जो चीज में आपको बता रहा हूँ कि ये जैसे हमारे घरों के अंदर normal TV होते है right तो दिखने में ये बिलकुल TV है और इसके लाव आपको कोई दूसरा और component नहीं लगाना है तो अब मेरा इन दोनों चीजों को explain करने का जो मकसद है वो ये है कि आप easily इसको differentiate कर पाएं कि आपको कौन सी technology को choose करना है और कौन सी technologies को choose नहीं करना है क्योंकि तोनों ही technologies के अंदर कमिया है अच्छाईया है आप मैं बात कर रहा हूँ पहले ये जो हमने भी बात किया था projector based smart classrooms की ओके आप यदि मैं इसके अच्छाईयों की बात करूँ ठीक है तो अच्छाईय में एक सबसे important है वो है ये तस्ता है ये आपको cheap मतलल low price प्राइस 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 मिलेगा as compare to LED बेस interactive LED पैनल second ये old technology है जो काफी time से education के अंदर use हो रही है तो ये इसके अंदर आपको अच्छाईया मिलने वाली है अब मैं आप से इसे बाग करता हूँ कि इसमें कमिया क्या है तो कमिया ये है जैसे मैंने भी आपको दिखाया था यहापे multiple components लगे हुए और ये सारे component के computer के साथ connect हो रहे है अब इस component में ये multiple components है तो multiple components होने से इनकी जो maintenance है वो high पड़ती है कैसे? मालूम चला कि projector की cable जो है हिल गई मालूम चला कि हमारा जो interactive board है उसकी USB cable हिल गई मालूम चला कि speaker है उसकी cable हिल गई तो कोई भी एक cable हिल जाती है या पता चला कि वो cut हो गई है तो पूरा का पूरा system down हो जाता है ओके second आप जब इसके अंदर main जो projection आ रहा है वो projection आ रहा है projector के true ठीक है? और projector जब आप लगाते हैं तो आप basically दो तरह के projector लेते हैं long throw लेते हो या short throw लेते हो तोनों ही case के अंदर projector में main component होता है lamp राइट और उस lamp से light टिगल के आती है वो light feature जब पढ़ा रहा है उसके चेहरे पर आती है और as well as वो जो हमारा interactive board है उससे टकरा करके भी वो reflect हो करके आती है तो वो basically light जो है feature को irritate करती है वो उसको comfort feel नहीं होने रहती है तो normally आप लोगों ने देखा होगा जब भी projector based smart classroom चल रहे है तो normally 5-10 minute के लिए तो teacher सामने आ जाता है उसके बाद वो थोड़ा दूर जाकर करके खड़ाओ करके explain करने लगता है तीसरा जो इसमें मैं आपको बता हूं कमी है वो आ रही है कि जो projector based smart classroom है उसमें जो teaching कराने का जो software है उसको use करना थोड़ा typical पड़ता है as compared to LED based inductive flat panels उस software को ठीखने के लिए teachers लोगों को काफी मशक्कत करनी पड़ती है काफी practice करनी पड़ती है तब ही जाकर कि वो लोग उस software को use कर पाते हैं तो इतना थोड़ा आप बोल सकते हैं user friendly भी नहीं होता है right fourth जो इसमें कमी है वो है कि projector जो है right projector के अंदर main component क्या है lamp और lamp की एक life होती है आप किसी भी अच्छे brand की projector पे जाते हो तो आप चाहे BenQ पे जाए Viewsonic पे जाए, Epsom पे जाए इसकी भी brand पे जाते हैं तो उस case के अंदर आप देखेंगे कि उसकी जो lamp की life है 5000 गंटे या max to max 5000 गंटे वो भी super eco normal super eco mode के अंदर मिलता है normal mode में 5000 गंटे तक ही निकल के आती है तो normally क्या होता है कि कि इतनी कम life इसकी होती है तो मतलब और उसमें भी warranty जो आपको दी जाती है lamp के ओपर one year की या 1000 गंटे आपको warranty बिलती है तो आप 1000 गंटे को यदि आप देखें तो 1000 गंटे का मेरा मतलब होगे है यदि मैं daily 8 गंटा projector यूज कर रहा हूँ तो roughly जो आपके सामने निकल के आ रहा है 150 125 days और यदि मैं आप से बात करता हूँ कि हम लोग 365 से इसको डिवाइड करते हो roughly है महीना जो है 6 months के अंदर इसकी warranty एक्सपार हो जाती है यदि आप इस parameter के साथ इस projector को यूज करते हो तो normally उसके बाद आपको क्या lamp को lamp में जो है और दूसरा एक प्रोलम यह भी रहता है कि कई बार पर तरीके से हम लोग उसको शटडाउन नहीं करते हैं projector को या अशेप्शनल ही कि कई बार ही light चली गई है तो प्रोजेक्टर बंद हो जाता है उसकी जो लैंप होती है लैंप की life over the period sound होने लगती है तो आपको यह जो लैंप है लैंप को आपको replace करना पड़ता है तो लैंप की भी अपने आप में कोस्टिंग बनती है तो यह आपको मैंने बताया कि इसमें अच्छाई क्या है राइट अच्छाई है कि यह सस्ता है और पुरानी टेक्नोजी है प्रूवन टेक्नोजी है यूज हो रही है और इसमें जो बुराई है आपको नज़र आई वो आए कि मल्टिपल कम्पोनेंट्स है तो किसी भी कम्पोनेंट में कोई इशू आया तो पुरा स्पार्ट क्लास डाउन हो जाएगा फिर आपको उसकी मेंटेनेंस कराने के लिए अलग से खर्चे कराने पड़ते हैं दूसरा प्रोजेक्टर का लैम्प बहुत इंपोर्टेंट चीज है जो बहुत जल्दी एक्जोस हो जाएगा अधि हम लोग 8 गिंटे के पैरामेटर पे चलें तीसरा इसका जो सौफ्टेव यूजर फ्रेंडली नहीं होता है टीचर स्रोगों का मशकत लगती है और पांच चोसा जो मैंने आपको बताया था कि प्रोजेक्टर की जो लाइट आती है डारेक्ट या उससे रिफ्लेक्ट होके भी आ रही है तो वह लाइट बिसीकली टीचर सको कमफट पील नहीं कराती है और इनिटेट करती है इन सब चीजों को देखते हुए ही ओके नहीं टेक्टोजी मार्किट में आई इस प्रिफ लेट पेनल ओके इंटरक्टिव पेनल में अब क्या अच्छा है पहला क्या अच्छाई हैं इसमें तो सबसे बड़ी अच्छाई यह all-in-one है इसके अंदर सिर्फ आपको यह लगाना है that's it, कोई दूसरा component नहीं लगाना है second इसके जो जैसा भी आप देख रहा है तो मैं software ही use कर रहा हूं इससे मैं पढ़ाने के लिए आपको सिखाने के लिए, बताने के लिए वो software काफी user friendly है इसमें ज़्यादा practice की जुर्णत नहीं है normally आज हर teacher अपने mobile के साथ comfort है वो WhatsApp, Facebook अगर आज़ी कर पा रहा है तो जो बंदा यह कर पाता है वो इस software को भी easily use कर लेता है तीसरा इसके अंदर जो तो किसी तरह का प्रोजेक्टर नहीं है तो प्रोजेक्टर नहीं है तो किसी तरह की प्रोजेक्टर की जो light का reflection का जो issue सा वो खतम हो गया, right projector light की और इसके अंदर जो basically light source है वो LED है तो आप LED light source होने से इसकी जो life है ठीक है LED होने का आपको दो benefit मिल रहा है, पहला की long life और दूसरा low power consumption ठीक है, long life से मतलब है LED है, तो minimum आप देखेंगे तो पचास हजार घंटे की इसमें LED की वारंटी आ रही है, right पचास हजार घंटे LED की वारंटी, मतलब यदि मैं वही parameter यूज करूँ, 8 घंटे का इसमें डेली में 8 घंटे यूज करूँ और 365 दिन पूरे साल में मैं इसको यूज करूँ बिना कोई छुट्टी उट्टी मारे हुए, तो करीबन ये करीबन 14-15 साल की इसकी life निकल करके आती है, जो हम भी हमने आप यदि इसको एक घंटा चलाते हो, तो 0.16 यूनिट बिजली लगती है 0.16 यूनिट और एक यूनिट की कोस्ट यदि मैं 7 रुपर पकड़ लूँ तो आपका करीबन 1 रुपए 12 पैसे आपका खर्चा आता है एक घंटे गा लेकिन यदि आप प्रोजेक्टर वाले में जाते हैं तो प्रोजेक्टर वाले के अंदर प्रोजेक्टर का जो पावर कंजिंप्शन होता है वो करीबन 290 वाट का तो प्रोजेक्टर प्रोजेक्टर का होता है इसके अलावा कम्पूटर के अलग माल लेते हैं तो 310 वाट पकड़ के चलिए आप, तो roughly आप देखेंगे यहाँ पे तो इससे just यह double खर्चा आ जाता है, right, कि मतलब 2 सबा 2 रुपय पर गंटे का आपका विजली का खर्चा भी आगे बढ़ रहा है, right, तो यह आपको इसमें और अच्छाईयां मिल रही है, okay, अब इसमें ज 4DC कोस्टली है, but, but, जो यह कोस्टली हम बात कर रहे हैं, तो कित्मी कोस्टली है, यदि हम बात करें, कि, यहाँ पे हम जो बात कर रहे थे, यह प्रोजेक्टर के अंदर, प्रोजेक्टर बेसे स्मार्ट क्लास्टोंस के अंदर इतने सारे कंपोनेट हैं, सब की कोस्टिंग हम जोड़ लें और फिर हम बात करें खाली इस पैनल की तो रफली जो है करीवन 20-25 परसेंट का ज्यादा कोस्टली पड़ता है यह इंड़क्टी फ्लेट पैनल बट यह जो कोस्टिंग आ भी रही है ज्यादा आ रही है लेकिन उसकी वर्थ है वर्थ इसलिए है क्योंकि इसकी लाइफ आपको करीवन 14-15 साल मिल रही है यूजर फ्रेंडली है और सबसे इंपोर्टेंट यह एक ऐसी टेक्नोलोजी है कि जो आने वाले पांसा साल तक तो यह अफ्लेट नहीं होने वाली क्योंकि इसके अंदर इन बिल्ड इतने सारे फीचर्स डाले गए हैं कि जो मुझे नहीं लगता है कि आपको इसको रिप्लेस करने की जुर्वत प पड़ते हैं तो इसलिए मैं आपके रिक्रेस्ट करूंगा कि जब भी आप अपने स्कूल की अंदर कोलेज में कोचिंग में यूश्टी में आप स्मार्ट क्लास्रूम पर्चेस कर रहे हैं तो प्रोपरली इन सब परामिटर्स को ध्यान में रखते हुए डिसाइड करें कि आपको क्या प्रोजेक्टर बेस स्मार्ट क्लास्रूम लेना है या फिर आपको LED बेस इंट्रेक्टिव ट्रेट पनल लेना है तो इस आप तो समझ के करें कौन से टेक्नलोजी आपके लिए यूस्फुल होने वाली है इन तरम्स ओफ ऐसे इन तरम्स ओफ रियली उसका यूस फीचर लोग कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे वो सब आपके योग पर रहे हैं थैंक्यू थैंक्यू वेरी मच्छ झाल जाएंगे वोग मच्छ झाल